Assalamualaikum everyone, welcome back to my youtube channel English Language Plus Literature आज हम linguistics related एक शॉर्ट सी वीडियो लेके हाजर हैं जिसमें हम discuss करेंगे What is chord mixing and what is chord switching? Chord mixing is when someone uses one word or phrase from one language to another language and chord switching is when language is arranged structurally and grammatically in other language Chord mixing से मुराद ये है कि जब हम एक language बोलते हैं तो बोलने के दुरान हम किसी दूसरी language के कोई words या phrase उस language के अंदर use करें For example, अगर मैं इस तरह से बात करती हूँ, कल मैं movie देखने गई, रास्ते में I met Nadia अब इस चगा पर अगर हम देखें, तो मैं अर्दू में बात कर रही थी और फिर जो इनसा है दर्मियान में जो मैंने phrase यूज की I met Nadia तो इसका ये English की phrase है तो हमने जब एक language हम अर्दू language यूज करें हैं और इसके अंदर हम दूसरी language या English language की हमने phrase यूज की या कोई word हम English का use करेंगे या किसी भी और language का कोई word या phrase यूज करेंगे तो उसे हम code mixing कहेंगे और code switching क्या होता है कि जब हम एक कोई एक language बो रहे हो और बोलने के दुराँ हम proper तोर पे दूसरी language के अंदर convert हो जाते हैं उसमें हम कोई phrase या word यूज नहीं करतें दूसरी language का बलके proper तोर पे दूसरी language बोलना शुरू करते हैं code mixing के दुरान हम दूसरी language का या तो कोई word यूज़ करते हैं या कोई phrases यूज़ करते हैं proper तोर पे language एक से दूसरे में convert नहीं होती यानि code सुचिंग के दुरान आप कह सकते हैं कि एक language बोलने के दुरान हम proper तोर पे दूसरी language की तरफ टांसफर हो जाते हैं तो ये तो थी short सी video और अगर आप ये देखना चाहते हैं कि मैंने linguistic के कौन से topics पे short videos बनाई हैं तो आपको description box में वो सारे questions मिल जाएंगे